हेलो एबरिबन मैं हूँ लेलीता और आप लोगों का सेमें स्टार किजन पर स्वागत है चौमिन मनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेड़ लिटर पानी लिया है इसे हम बॉयल कर लेंगे जैसे ही बॉयल होने लगेगा तब हम इसमें नूडल्स डालेंगे अब यह पानी हलका सा गरम होने लगा है तो इसमें हम नमक डाल देंगे नमक मैंने आधा चमच लिया है नमक को थोड़ा सा कम या ज्यादा आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं फ्लेम को अभी हम फुल रखेंगे ताकि जो पानी है वो जल्दी यूज कर सकते हैं जो भी आपके पास एजली अवेलेबल हो यह डेड़ सो ग्राम का पैकेट है जो मैंने लिया है तो अब यह नूडल हम पानी में डाल देंगे फ्लेम को अभी भी मैंने हाई ही रखा है नूडल को हम पानी में लगभग तीन से चार मिनिट तक पकाएंगे हमें ध्यान रखना है कि नूडल को बहुत अच्छे तरीके से नहीं पकाना है बस इतना ही पकाना है कि जो नूडल है वो 80-90 परसंट तक ही कुक हो जो कि जब हम इसे बाद में पकाएंगे तब यह थोड़ा पकेगा नूडल को पकाते वे मुझे लगभग तीन मिनट हो गया है इसे हमने हाई फ्लेम पर ही पकाया है और अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे मैं आपको चेक करके भी दिखा देती हूं कि हमें कैसे पता चलेगा कि यह पका है कि नहीं देखिए जब इस तरीके से आप लेंगे तो यह हलका सा दबने लगेगा बहुत ज्यादा भी नहीं दबना चाहिए नहीं तो यह ओवर कुक हो चुका होगा तो चलिए अब इसे हम तुरण चान लेंगे तो यहां पर मैंने हम नोडल को चानेंगे अब डाइरेक्ली से टैप के नीचे भी चान सकते हैं क्योंकि इसमें अभी हम थंडा पानी डालने वाले ताकि यह ओवर कुक नहीं हो कि अब इसमें ठंडा पानी डाल दिया है और अब हम इसे पंखे के नीचे यह फिर ऐसे ही रख देंगे और पानी को अच्छे से चंजाने देंगे कि एक चम्मच से और चम्मच इसमें हम ओल भी मिला देंगे ताकि जो यह नूडल्स है वापस में मिक्स ना हो प्रवल्स है तो अब हमने मिक्स कर दिया है इसे अब हम साइड में रख देते हैं तो अब हमने चॉमिन को फ्राइब करने के लिए यहां पर कड़ाई लेली है कड़ाई में हमने डाला है दो चम्मच तेल तो अब गरम कर लेंगे तो लगबग आधा चम्मच हम यहां पर फाइनली चॉप्ट गार्लिक एड करेंगे यानि लहसून में लाएंगे यानि लहसून फ्राई करेंगे अब अब मीडियम रखेंगे लहसून अब हलका सा फ्राई होने लगा है तो अब हम इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज मैंने इस तरीके से लंबा लंबा कटकर के लिए हैं मीडियम साइज प्याज है लेंको मैंने अब हाई से हलका सा कम रखा है मेडियम से थोड़ा सा ज्यादा रखा है याज को हम लगबाग आधे से एक मिनट तक पकाएंगे बहुत ज्यादा पकाने की ज़रुवत नहीं है अब मैंने फ्लेम को एक दम हाई कर दिया है यहां पर जो भी सब्जेया है हमें थोड़ी क्रंची चाहिए इसलिए इसलिए इसे हाई फ्लेम पर क्राई करेंगे ताकि उनका क्रंच बना रहे है और बहुत ज्यादा फ्राइन ही पर यानि बहुत देर तक नहीं पकाएंगे एक गाजर इस तरीके से कटकर के ली है यह भी में इसमें डाल देंगे एक हमने यहां पर हरी मिर्च कटकर के लिए हैं यह भी हमिसमें डाल देंगे तो एक कप मैंने यहां पर कैबेज लिया है यानिकि बंदगों भी लिया है पतला कट करके ये इसमें डाल देंगे इसके साथ ही मैंने यहां पर तीन कलर की सिम्ला मिर्च ली है ये भी हम इसमें डाल देंगे अगर आप ये तीनों मिला कर देखें तो एक सिम्ला मिर्च के बर रखेंगे और इस तरीके से पकाएंगे इसमें मैंने एक चम्मच इस्वेंग ओनेल भी मिलाईए उसारी सब्जीयों को मिलाकर लग दो मिनिंट तक हमने हाई फ्लेम पर पका लिया है तो अब बाकी की चीज़ें डालेंगे वागी की लिए आप लो कर दें तो दो चम्मच मैं अगर आपको मीठा नहीं पसंदे तो आप बिने तामैटो सॉस के भी बना सकते हैं अगर आप ज्यादा तीखा पसंद करते हैं तो ग्रीन चिली सॉस इसमें थोड़ा सा ज्यादा डालें अब इसके साथ ही आम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर आठ से दस मैंने आप काली मिर्च कूच कर लिए हैं काली मिर्च आप इसमें अपने स्वाधन सार डालें अब हम इसमें डाल देंगे और अब सभी चीजों को आपस में अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरीके से आप दो चम्मचे की हल्क से इसे मिक्स करें तो यह असानी से मिक्स हो जाएगा इसे मिक्स करते वक्त फ्लेम को हमें मीडियम रखने हैं लिए चौमीन को ने अच्छे से मिक्स कर लिया है चौमीन अब हमारी रेड़ी हो गई है उपर से हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ इस्प्रिंग मोनिन डालेंगे और इसे अब हम सर्फ करेंगे इसे मिक्स करने में मुझे लगबक 3-4 मिनिट लगे हैं चौमीन को मिक्स करने क दौरान ही आप नमक भी टेस्ट कर लें अगर आपको नमक की जरूरत लगे तो आप इसमें डाले नहीं तो ना डाले क्योंकि चॉमिन में जो सॉसिज हमने यूज करी है उसमें नमक होता है और इसे हमने बॉयल करते वग भी नमक का यूज किया था तो यह देखिए हमने अप आपको यह वीडियो थोड़ी भी पसंद आई है तो आप इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करें अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें